Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो है। क्यों? इसके पीछे सबसे पहले Ashok Leyland के स्टॉक की हम बात करने वाले हैं और ये अगस्त मंथ की स्टार्टिंग है, तो इंपॉर्टेंट क्यों है? Ashok Leyland ऑटो सेक्टर का स्टॉक है और अगस्त मंथ में क्या आती है, ऑटो सेल्स की रिपोर्ट आती है, जिसका हिसाब किताब लोग पहले ही लगा चुके होंगे। जो बड़े-बड़े निवेशक हैं, बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशन है, उनका हिसाब किताब वो पहले ही लग चुका होता है, क्योंकि वो एक एक चीज को ट्रैक करते हैं। फंडामेंटल्स में अगर आप बात करो कि फंडामेंटल न्यूज एंड ऑल, तो आप एज अ रिटेल निवेशक बहुत पीछे रहते हो। लेकिन इन लोग, ये जो बड़े स्मार्ट मनी वाले लोग हैं, इनकी चाल को आप देख सकते हो किससे, प्राइस एक्शन से, वॉल्यूम के साथ आप इसको समझ सकते हो। तब आप कहोगे यार Ashok Leyland, तो मैंने आपको क्यों कहा, क्योंकि एक बड़ा इवेंट जो कि इंतजार कर रहा है सेल्स रिपोर्ट का, वो सामने है और ये रिपोर्ट कभी भी आपके सामने आ सकती है। तो यहाँ पे सीधे आपको Ashok Leyland के ऊपर लेके जाता हूँ। देखिए 40,000 करोड़ के आसपास का मार्केट कैपिटलाइजेशन, 133 का प्राइस इसका हो चुका है। अगर कंपनी की बात करें तो उधार कंपनी के ऊपर बहुत ज्यादा है, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों का ये पसंदीदा स्टॉक है, क्योंकि ये फ्लैगशिप कंपनी है हिंदुजा ग्रुप की। और इस स्टॉक को अब मैं जरा तसल्ली से आपको फंडामेंटल वाइज तो आपने देखा ही है, अगर आप रेवेन्यू के मामले में देखो तो किस तरीके से 2020 में इसका रेवेन्यू गिर के बिल्कुल नीचे आ गया था और 2021 के फाइनेंशियल ईयर में भी आप क्लियर कट देख सकते हो कि रेवेन्यू में कैसी गिरावट देखने को मिली थी। प्रॉफिटेबिलिटी तो आप देखिए पूरे 2021 वाले फाइनेंशियल ईयर में 165 करोड़ का लॉस दिखाया था। 2020 में भी देखिए प्रॉफिट कितना डिप हुआ था, जो कि एक टाइम पे 1500, 1700, 2000 करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ करता था और आप देखिए कि कहां पहुंच गया। तो अब की डेट में उम्मीदें जताई जा रही हैं कि Ashok Leyland का स्टॉक जो है वो यहाँ पे बड़ा धमाका कर सकता है, नंबर्स अच्छे दिखा सकता है। लेकिन उन सब चीज़ों को देखने से पहले मैं आपको प्राइस एक्शन पे लेके जाना चाहूंगा। ये मंथली का चार्ट है, इसके प्राइस एक्शन को देखिए। देखिए स्टॉक को आपको करंट से ही नहीं, मैं कहूँगा पास्ट से भी आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती हैं। तो जैसा कि ये मंथली चार्ट है, आप मंथली चार्ट में देख सकते हो कि किस तरीके से इस स्टॉक में ये करेक्शन रिजॉल्व हुआ था, ये कंसोलिडेशन देखने को मिला था रिजोल्यूशन के टाइम पे। उसके बाद ये छोटी-छोटी करेक्शंस आपके लिए अपॉर्चुनिटी बनी थी, फिर एक बढ़िया करेक्शन आई और इस करेक्शन के रिजोल्यूशन पार्ट को आप अंडरस्टैंड कर सकते हो किस तरीके से हायर लो हायर हाई की सीरीज स्टार्ट हुई और स्टॉक सीधे 90 से 170 की रेंज तक गया था। फिर जब डाउनवर्ड मूवमेंट हुआ था, वहां पे आपके लिए सीखने के लिए क्या है, लोअर हाई लोअर लो का स्ट्रक्चर बना क्लियर कट, और आपको देख रहे हो कि रिजेक्शन और ये। लेकिन अब देखिए 30 रुपए के लेवल तक Ashok Leyland के स्टॉक का जाना अपने आप में बहुत ही जबरदस्त गिरावट। लेकिन अगर मैं बात करूं सपोर्ट की, तो let's understand the support level where it got. ये प्रीवियस हाई था, वहीं पे इसने सपोर्ट का काम किया। तो बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे थे इस लेवल का, टच हुआ, उसके बाद देखिए जंप। लेकिन अगर आप तसल्ली से देखो, इतनी बड़ी रैली 30 से ये स्टॉक 130 140 तक पहुंच गया, 4 से 5 गुना हो गया विदाउट एनी मेजर करेक्शन। एक हॉल्ट बढ़िया वाला यहाँ पे जरूर आया था, जो एक हॉल्ट था, और उसके बाद अगर इसको देखेंगे छोटे टाइम फ्रेम पे तो आपको करेक्शन काइंड ऑफ दिखेगा, लेकिन उसके बाद कोई मेजर करेक्शन नहीं आई। तो मेजर करेक्शन अब आई और अब आपको लग रहा होगा कि भैया ये मंथली का मेजर करेक्शन रिजॉल्व होने वाला है, तो बड़ा धमाका एटलीस्ट 170 के लेवल तक जाने की कोशिश करेगा। लेकिन अगर ये ब्रेकआउट होता है तो मुझे नहीं लगता ये 170 के पास रुकेगा। हाँ, कुछ हॉल्ट यहाँ पे कुछ सम्मान इस लेवल को जरूर दे सकता है, बट ये लेवल भी ब्रेकआउट साथ के साथ देखने को मिल सकता है। तो इसीलिए बहुत सारी नजरें इसके ऊपर है। और अगर आप वॉल्यूम देखोगे तो कितना वॉल्यूम जबरदस्त बिल्टअप यहाँ पे हुआ है, फिर करेक्शन नेग्लिजिबल वॉल्यूम के साथ, और फिर से ये मजबूती आपको देखने को मिल सकती है। इसीलिए ये स्टॉक आज हम आपके सामने लेके आए हैं। अब Ashok Leyland के मंथली चार्ट के बाद मैं आपको वीकली चार्ट की तरफ देख रहा हूँ, तो भाई नजरें अपनी गढ़ा के रखना। वीकली पे जो लॉन्ग टर्म की मूविंग एवरेज की लाइन होती है यानी कि 200 की, ये ऑलरेडी पार हो चुकी है। इवन 20 और 50 की लाइन से भी इसको पार कर चुके हैं। एंड ये लेवल देखिए, this level is very critical, very critical. और साथ के साथ इस लेवल को पार करने में जो पॉजिटिव चीजें हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करने की कोशिश करूंगा। और वो पॉजिटिव चीजें क्या हैं उनको देखिए। वो पॉजिटिव चीजें हैं demand getting increased, so as the risk जो है वो आपका रिड्यूस होता हुआ आपको दिखेगा। अब बात करते हैं इस फॉल की। देखिए कभी भी हो ये फॉल आपको बहुत ट्रैप करते हैं, लेकिन जब आप प्राइस एक्शन के बेसिक्स को समझते हो तो ये इन इन मूव्स में आप फंसोगे नहीं, बल्कि आप कहोगे नहीं भैया आज शॉर्ट करेंगे, नहीं भैया आज शॉर्ट करेंगे, लॉन्ग में नहीं जाएंगे। अभी सब कुछ नीचे था 200, अब सब कुछ 200 से ऊपर है, तो मतलब अब आपको स्ट्रेंथ वाली अपॉर्चुनिटी दिखती हुई दिख रही है। बट कितनी भी मजबूत स्थिति में कोई भी स्टॉक क्यों ना हो, देखिए बहुत सारे लोग स्टॉक्स से इमोशनली अटैच हो जाते हैं। मैं आपको कहूंगा कि these are just financial instruments, use them to make money. Emotionally attach होने की कोई जरूरत नहीं भैया, ये अब नीचे गिर रहा है तो मैं इसको जमा करके रखूं, क्यों रखना है भाई? अपने गोल को समझिए जिस हिसाब से आपने सोचा। हाँ, अगर कोई जैसे ये करेक्शन आई थी, आपको पता है ये करेक्शन ही है जस्ट, तो आपको अगर लॉन्ग टर्म वाले लोग हो तो आप उसको होल्ड करके रखोगे, तो इमोशनली अटैच नहीं है। आप अपने गोल को समझिए, उसके बेस पे उस स्टॉक को होल्ड करना है, एग्जिट करना है, वो उसके बेस पे होगा। अब अभी आप ये करंट लेवल जो देख रहे हो, this is most important level. Why? Because of this, because of this, because of this. ये area, I will talk about this complete area, ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है। ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया, ये जोन जो है 130 से 140 का, that is the most important zone. अभी कुछ दिन पहले भी मैं इसकी आपके लिए वीडियो लेके आया था और उसके बाद थोड़ा सा एक फॉल आपको देखने को मिला, बट इतनी बड़ी कैंडल जो बनी है फॉल वाली, अगर आप इसके वॉल्यूम को देखोगे तो वॉल्यूम तो बिल्कुल खत्म था। तो मतलब क्या है, मतलब किसी ने थोड़ा सा प्राइस कंट्रोल करने के लिए इसमें डाउन गया, उसके बाद फिर से बाइंग हुई है। बट अगर आप तसल्ली से देखो, अगर आप कहोगे यार ये तो कुछ स्थिति बहुत ही पॉजिटिव सी बन रही है, और पॉजिटिव में ये जो पॉइंट्स देख रहे हो ना अभी, ये जो एरोज है, इन एरोज को देखिए, ये पॉइंट्स यानी कि ये स्विंग लोज हैं। देखिए ये swing low, this swing low, this swing low is higher than this swing low, मतलब डिमांड गेटिंग इंक्रीज्ड। अब इस एरिया में चला गया, अगर मुझे लगता है कि एक आध दिन का अगर यहाँ पे कंसोलिडेशन देखने को मिल जाए या छोटी सी और एक करेक्शन देखने को मिल जाए तो मजा आ जाए। तो ऑनगोइंग इवेंट जो पेंडिंग है वो है रिपोर्ट्स, यानी सेल्स, ऑटो सेल्स के नंबर्स वो आपके सामने आएंगे। नंबर्स अच्छे होंगे तो फिर तो वही धमाका खतरनाक है ही है, बट टेक्निकली भी ये स्टॉक ब्रेकआउट के लेवल पे बैठा हुआ है। ब्रेकआउट के लेवल पे आप इसको, अ, ब्रेकआउट कहोगे वीकली के टाइम फ्रेम पे, आप मंथली के टाइम फ्रेम पे, बट अगर आप तसल्ली से इस पूरी इंपल्स को देखोगे तो दिस इज जस्ट एक good correction which is resolving in the form of, आप देखिए क्या बना है यहाँ पे। मैं आपको हमेशा कहता हूं कि फेलियर स्विंग और नॉन फेलियर स्विंग को बहुत तसल्ली से जब आप सीखोगे समझोगे तो आपको ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से देखने को मिलेंगी। देखिए this is kind of spring, spring है ना, वाइकॉफ स्प्रिंग एक्युमुलेशन वाला। दिस इज अ हायर, यहां पे क्या बनाइए, higher high, again this is a retest to the base area, यानी कि अब आपको हो गया यार ये तो भैया, अगर आप इसको तसल्ली से समझोगे। अब मैं आपको एक और इंपॉर्टेंट पार्ट देखता हूं। जब हम एक्युमुलेशन में देखते हैं इस तरीके के स्प्रिंग की फॉर्मेशन देखते हैं, उस टाइम पे जो रिटेस्ट वाला पार्ट होता है वो, और ये स्ट्रक्चर जो है ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर यानी कि बीओएस आपको देखने को मिला। तो आप देखोगे तो जो ये, ये एंट्री पॉइंट्स होते हैं ना, अगर मैं पूरी की पूरी इस एरिया को देखूं, करेक्शन को देखूंगा, तो यहाँ पे ये बहुत ही स्वीट स्पॉट यानी कि बेस्ट परफेक्ट जो एरिया देखा जाता है यहाँ पे वो होता है सीधे सीधे 70.5 टू 78। ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट एरिया होता है। ये फिब लेवल्स है, फिब रिट्रेसमेंट लेवल। अगर आप इनके बारे में नहीं जानते हो तो मैंने डिटेल में वीडियो क्रिएट कर रखी है मेंबरशिप वाली सीरीज में, आप उसको देख सकते हो बिल्कुल बारीकी से। ये 70 टू 78%, अब आप कहोगे 70 कहाँ से इंट्रोड्यूस हुआ? देखिए जब आप तसल्ली से देखोगे ये 70 टू 78 5, ये 70 का इंट्रोडक्शन जो है ये मेरा अपना कोई क्रिएट, यहाँ पे जितने भी कॉन्सेप्ट जब हम आपको बताते हैं तो मेरे कोई अपने क्रिएट हुए किए हुए कॉन्सेप्ट नहीं है। हम बहुत सारे ट्रेडर्स को फॉलो करते हैं, बहुत सारे एनालिस्ट को फॉलो करते हैं और बहुत सारी बुक्स पढ़ते हैं टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर। तो उनमें से कहीं ना कहीं जो हमें अच्छा लगता है, जो दिखता है कि हाँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वो हम इंक्लूड करते हैं अपनी एनालिसिस के पार्ट में और उसके बेसिस पर आपके लिए भी वीडियोज क्रिएट करते रहते हैं। तो ये जो देख रहे हो ना आप 70 to 78.6, this is a perfect ideal, मैं कहूंगा ये आपको top notch A one category kind of ये, क्योंकि स्ट्रक्चर इसने ब्रेक किया था उसके बाद ये काइंड ऑफ रिट्रेसमेंट हुई है और ये इनिशियल, इनिशियल टाइम पे दिखती है जब करेक्शन रिजोल्यूशन होता है। तो इसीलिए मैं Ashok Leyland का स्टॉक आपके सामने लेके आया, ब्रेकआउट विद दिस 70 78। अब अभी फिलहाल आपका स्टॉप लॉस इस एरिया, अब देखोगे कैसे ब्रेकआउट हो रहा है, ये एरिया आपका स्टॉप लॉस 120 के आसपास। Risk management is the most important part, never ignore this one.
स्टॉक में एंट्री तभी लेनी है जब आपको पता है कि आपका लॉस कितना हो सकता है मैक्सिमम। अब आप कहोगे ये कैसी बात है, प्रॉफिट की सोचेंगे लॉस की सोचेंगे? नहीं, profit is secondary, always think about loss first, how much loss you can make in this. समझ रहे हो इस बात को? क्योंकि आपकी जो कैपिटल है that is the precious thing, सबसे बेशकीमती चीज वही है जो आपके पास अभी है ट्रेड लेने से पहले, तो उसको बचाना आपकी जिम्मेदारी। आप ऐसा नहीं कि आपने कहा भाई मेरे पास तो एक लाख की कैपिटल है, लगा तो दांव पे। एक लाख की अगर आपके पास कैपिटल है तो आपकी रिस्क टेकिंग कैपेबिलिटी पर, पर स्टॉक पर ट्रेड की आपकी जो बैठती है वो एक से दो हजार की बैठती है, उससे ज्यादा नहीं बैठती है। तो always calculate your risk and on the basis of your risk, आपकी जो ब्रैकेट में बैठता है उसके बेसिस पे ही आप अपनी पोजीशन साइज को डिफाइन करोगे। Otherwise reduce your position size और इग्नोर द ट्रेड, इस चीज को ध्यान रखें। तो ये आप Ashok Leyland के स्टॉक को हम बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से बहुत ध्यान से इस स्टॉक को देख रहे थे। ये वीकली का चार्ट है, जरा सा एक नजर इसको मैं डेली के टाइम फ्रेम पे भी लेके चलूंगा और कोशिश करेंगे समझने की। डेली के टाइम फ्रेम पे जो बढ़िया चीज मुझे लगी, दिस वॉल्यूम, दिस वॉल्यूम, इसमें ब्रेकआउट आया है, काइंड ऑफ पुल बैक भी अगर आप आवरली में देखोगे तो आपको देखने को मिल सकता है। और साथ के साथ जो मैं एक और इंपॉर्टेंट पार्ट आपको बताने जा रहा हूं वो है आरएसआई का। Why RSI? RSI entered in a acid area again, यानी कि सुपर मोमेंटम एरिया, बट अगर थोड़ा सा हॉल्ट देखने को मिल जाए तो मजा ही आ जाए। आप कहोगे कैसी बात करो, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ अगर एक आध दिन इन एरियाज में हॉल्ट देखने को मिल जाए तो मजा ही कुछ और है। तो बिल्कुल ध्यान से इस एरिया में कंसोलिडेशन, ये आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट अपॉर्चुनिटी। वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.